Hello everyone, welcome to my channel medicine expert review में आपका स्वागत है। आज हम बेकाडेक्सामिन कैप्सूल के बारे में स्टडी करेंगे कि ये जो कैप्सूल है वो एक multivitamin and multi mineral capsule है, जिसका यूज़ है कि अगर आपको विटामिन्स की कमी है तो ये जो कैप्सूल है वो विटामिन्स की कमी को पूरा करने के लिए हेल्पफुल रहती है। अगर आपको हाथों और पैरों में झनझनाहट सी हो रही है या फिर आपकी हड्डियाँ जो कि कमज़ोर हो गई है तो उसे वो मजबूत करती है। और अगर आपको भूख कम लगती है तो ये जो कैप्सूल है वो आपको भूख बढ़ाने में भी हेल्प करती है। तो चलिए सीखते हैं कि आज हम कौन-कौन से कंटेंट स्टडी करेंगे। Basic of medicine, use of medicine, label study, working and mechanism, dose of medicine, price of medicine, side effects, warnings, pregnancy category and drug drug interactions. तो ये जो सारे ज़्यादा चैप्टर्स है वो आज हम बेकाडेक्सामिन कैप्सूल के बारे में स्टडी करेंगे। तो सबसे पहले बेसिक से जानें कि ये जो कैप्सूल है यानी कि बेकाडेक्सामिन जो है वो कौन से क्लास से बिलोंग करती है। It is a nutritional supplements. ये एक न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स है जिसके अंदर multi vitamins and multi minerals जो सप्लीमेंट्स है वो प्रेजेंस है। इसका जो ब्रांड नेम है वो बेकाडेक्सामिन है। अगर हम उसके कंटेंट के बारे में देखें तो सबसे पहले अगर यहाँ पे हम देखें तो विटामिन ए जो कि रेटिनॉल है वो 5000 IU है। विटामिन बी वन थायामाइन वो फाइव एम जी में अवेलेबल है। विटामिन बी टू रिबोफ्लेविन वो भी फाइव एम जी में अवेलेबल है। Vitamin B three niacin forty five M G, vitamin B five D panthenol zero point five M G, vitamin B six pyridoxine two M G, vitamin B nine folic acid one thousand M C G microgram, vitamin B twelve cyanocobalamin जो कि फाइव एम जी है, vitamin C ascorbic acid seventy five M G, vitamin D three cholecalciferol four hundred I U, vitamin E tocopherol fifteen M G. तो ये जो सारे इलेवन न्यूट्रिएंट्स है वो मल्टीविटामिन जो कैप्सूल है उसमें प्रेजेंट है। अब अगर हम कंपनी के बारे में जानें कि ये जो बेकाडेक्सामिन कैप्सूल है वो मैन्युफैक्चर कौन करता है, ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन फार्मास्यूटिकल लिमिटेड जो कंपनी है वो उसे मैन्युफैक्चर करती है। It is an Indian research based pharmaceutical and health care company जिसका यहाँ पे लोगो दिया हुआ है GSK। उसका जो हेड ऑफिस है वो मुंबई में है। अब यूज़ के बारे में जाने कि कौन-कौन सी कंडीशन में बेकाडेक्सामिन है वो हम ले सकते हैं। अगर आपको विटामिन की डेफिशिएंसी है यानी कि विटामिन की कमी है, या फिर आपको मिनरल्स की डेफिशिएंसी है तो वो पूरा करती है। आपकी जो इम्यूनिटी है वो उसे बूस्ट और एनहांस करती है। ट्रीट बॉडी वीकनेस, अगर आपकी बॉडी में वीकनेस रहती है तो वो उसे भी ट्रीट करेगी। फटीग यानी कि थकान रहती है या फिर आपके शरीर में कमजोरी है, आपके स्किन, हेयर और बोन्स को भी इम्प्रूव करती है, जो जॉइंट्स है उसे भी हेल्दी रखती है और आपकी जो मोटा मेटाबॉलिज्म है बॉडी में उसे भी इम्प्रूव करती है। अगर दूसरी आ, और भी यूज़ के बारे में जानें तो वो हमारे जो एपेटाइट यानी कि हमें भूख कम लगती है तो उसे भी भूख लगने के लिए भी ये समस्या दूर करती है। Also help to recover faster from illness, disease from condition. जो हमें इलनेस यानी कि जो कमजोरी आ रही है, जो डिजीज जो रोग हो रहे हैं उसे रिकवर करने में भी फास्ट एक्शन प्रोवाइड करती है। प्रेगनेंसी के लिए भी यूज़फुल है। ओवरऑल हमारी जो जनरल हेल्थ है उसे भी वो इम्प्रूव करेगी। And important for the proper functioning of nervous system, जो हमारी नर्वस सिस्टम है उसके जो न्यूरॉन्स हैं उसे वो प्रॉपर फंक्शनिंग प्रोवाइड करती है। एंड पेरिफेरल न्यूरोपैथी, जो न्यूरोपैथी है यानी कि जो हाथों और पैरों में जो झुंझुनाहट सी हो रही है वो समस्या को भी दूर करती है। अगर आप यहाँ पे देखें कि ये जो न्यूरॉन्स है यानी कि B six, B twelve, B one की जो कमी हो रही है उसके कारण न्यूरोनल हेल्थ जो है वो हमारी आ, कम हो जाती है। तो ये जो कैप्सूल है उसे लेने से हमारी जो न्यूरॉन हेल्थ है वो इंक्रीज होती है। महिलाएं गर्भावस्था में भी ये जो कैप्सूल है वो ले सकती हैं। अब लेबल स्टडी पे जाने कि बेकाडेक्सामाइन की लेबल स्टडी क्या है। एम्बर कलर की ग्लास बोतल में अवेलेबल है। यहाँ पे बेकाडेक्सामाइन उसकी ब्रांड नेम है। यहाँ पे multi mineral and multi vitamin capsule का दिया हुआ है। यहाँ पे उसका लोगो है एंड थर्टी कैप्सूल है for nutraceuticals use only, for therapeutical use only. ये जो कैप्सूल है वो सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल की बनी हुई है एंड ये जो ग्लास बोतल है उसमें थर्टी यानी कि तीस कैप्सूल्स आती है। अब वर्किंग के बारे में जानें कि बेकाडेक्सामाइन जो है वो वर्क कैसे करती है। बेकाडेक्सामाइन कैप्सूल डिफरेंट सप्लीमेंट्स की कॉम्बिनेशन से बनी हुई है, यानी कि हमने जो इलेवन सप्लीमेंट्स देखे उस सप्लीमेंट से बनी हुई है। ये मेडिसिन हमारी बॉडी में जो न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी है उसको पूरा करके अपना काम करती है, यानी कि ओवरऑल जो हमारी बॉडी में न्यूट्रिशंस कम हो गए हैं, जो विटामिन्स की कमी है वो उसे प्रोवाइड करके अपना काम करती है। अब डोज के बारे में जानें कि ये जो कैप्सूल है बेकाडेक्सामाइन वो हम कब ले सकते हैं और कितना डोज ले सकते हैं। यूजुअली दिन में एक बार एक कैप्सूल लेने की होती है आफ्टर मील। तो ये जो कैप्सूल है वो हमारी जो न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी है वो उसे फाइट करेगी और अपना काम करेगी। सो, आपको दिन में एक कैप्सूल लेनी है, take it after meal, meal लेने के बाद लेनी है। Don't make overdose and excessive dose या और self medication. तो आप ओवरडोज नहीं ले सकते, यानी कि एक से ज़्यादा कैप्सूल है वो नहीं ले सकते हैं और आप सेल्फ मेडिकेशन भी नहीं कर सकते हैं। वीडियो के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ, हमारा एक मेडिसिन कोर्स है जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। वहाँ पे मेडिसिन कोर्स में वीडियो लेक्चर्स है, पीडीएफ फाइल्स है, तो वो आप डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं। और मैं आपको और भी बताना चाहूँ तो हमने एक नया कोर्स लॉन्च किया है जो कि मेडिसिन रिव्यू की पीडीएफ बुक भी हमारी अवेलेबल है, तो वो भी आप डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं और परचेस कर सकते हैं। नाउ अब हम हमारे टॉपिक पे वापस से आते हैं। बेकाडेक्सामाइन जो कैप्सूल है उसकी प्राइस कितनी है। इसकी लेटेस्ट प्राइस अगस्त 2023 की है, rupees fifty one for thirty capsules. Affordable price है ये। एंड अब साइड इफेक्ट के बारे में देखें कि बेकाडेक्सामाइन लेने से कौन कौन से साइड इफेक्ट्स हो सकती है। कॉन्स्टिपेशन रहता है, स्टमक अपसेट रहता है, डायरिया, नोजिया एंड वॉमिटिंग। तो ये जो सारी साइड इफेक्ट्स है वो बेकाडेक्सामाइन लेने से हो सकती है। अब वार्निंग्स के बारे में देखें कि कौन कौन सी वार्निंग्स है जो कि हमें बेकाडेक्सामाइन कैप्सूल लेने से पहले ध्यान में रखनी चाहिए। अगर आपको बेकाडेक्सामाइन के जो कंटेंट्स है उससे एलर्जी है, अगर आपको कोई एलर्जिक रिएक्शन हो रही है तो इमीडिएटली आपको स्टॉप करना है। अगर आपको लिवर प्रॉब्लम्स है, किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम्स है या फिर हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम्स है, तो ये जो सारी कंडीशंस है उस कंडीशन में भी हमें बेकाडेक्सामाइन नहीं लेनी है। अगर आप चिल्ड्रंस में यूज़ कर रहे हैं तो वो भी नहीं करनी चाहिए। अगर आपको ये टेबलेट लेने से डिजीनेस फील हो रहा है यानी चक्कर आ रहा है, या फिर आपको स्लीपीनेस यानी कि ज़्यादा नींद आ रही है ये कैप्सूल लेने से, तो आपको ये जो कैप्सूल है वो अवॉइड करनी चाहिए। अब प्रेगनेंसी कैटेगरी के बारे में जानें कि बेकाडेक्सामाइन जो है वो प्रेगनेंसी में सेफ है। हमने सीखा it is completely safe in during pregnancy. तो आपको जो अनीमिया की प्रॉब्लम होती है यानी कि आयरन्स जो है, एचबी है, जो इसका जो लेवल कम हो गया है तो उसे वो प्रिवेंट करती है, मेंटेन करेगी। कैल्शियम की जो कमी है वो भी प्रोवाइड करेगी एंड ओवरऑल जो गुड हेल्थ है उसे भी वो कंप्लीट करती है। एंड अगर आप आ, ये जो कैप्सूल ले रहे हैं प्रेगनेंसी में तो एक बार आपको आपके जो गायनेकोलॉजिस्ट है उसे कंसल्ट करना चाहिए। अब ड्रग ड्रग इंटरेक्शन के बारे में जानें कि कौन कौन सी ड्रग्स है जिसके साथ बेकाडेक्सामाइन हमें नहीं लेनी चाहिए। अगर आप यहाँ पे देखें तो थायाजाइड डायूरेटिक्स है तो उसकी जो क्लास की ड्रग है वो हमें अवॉइड करनी चाहिए। Then corticosteroids, cardiac glycosides, fluoroquinolones Omeprazole, anticoagulants and hydralazine. तो ये जो सारी क्लास की और ये जो ड्रग्स है उनके साथ हमें बेकाडेक्सामाइन जो कैप्सूल है वो अवॉइड करनी चाहिए, जिससे कि आपको ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस ना हो। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा। तो इसे ही मेडिसिन के रिव्यू के बारे में अगर आपको स्टडी करना है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। एंड हमारा जो मेडिसिन कोर्स है और हमारी जो मेडिसिन की पीडीएफ बुक भी अवेलेबल है तो वो आप वो भी परचेस कर सकते हैं। Thank you for watching my video.